Hello friends, welcome back to my YouTube channel Mama Baby Guide. कैसे हो आप सब? I hope आप सबकी Pregnancy हेल्दी होगी, स्मूथ होगी। आज के इस वीडियो में मैं बहुत ही इंपॉर्टेंट बातें शेयर करने वाली हूँ जो महिलाएं प्रेग्नेंट है उनके लिए, और खास तौर पे जिनको बेबी बॉय की चॉइस है, बेबी बॉय की सपने देख रही हैं, उनके पास ऑलरेडी एक बेबी गर्ल है प्यारी सी, उसके बाद उन्हें बेबी बॉय की उनकी ख्वाहिश है कि मुझे एक बेबी बॉय हो जाए, तो ये वीडियो उनके लिए बेहद ही महत्वपूर्ण है। तो चलिए वीडियो को शुरुआत करते हैं। आज इस वीडियो में हम जानेंगे कि बेबी बॉय के लिए आपके Pregnancy अवस्था में कहाँ कहाँ ऐसे चार जगहों पे दर्द होता है, तो आपको पक्का ये मान लेनी चाहिए कि आपके गर्भ में जो है बेबी बॉय ही पल रहा है। वो कौन कौन सी अंग है या वो कौन कौन सी अंग है या वो कौन कौन सी जगह है जहाँ पे दर्द होता है तो ये फील होता है या ये 100% सही होता है कि गर्भ में बेबी बॉय का संकेत है। तो इसके लिए आपको ये वीडियो पूरी एंड तक वॉच करनी पड़ेगी, सो बने रहिए वीडियो में। सो फ्रेंड्स, बेबी बॉय होने की लालसा हर एक माँ को होती है कि काश हमारे पास भी एक बेबी बॉय होता, बेबी गर्ल की तो बात ही अलग है। हालांकि बहुत सारे लोग आज भी बेबी बॉय और बेबी गर्ल के बीच में भेदभाव करते रहते हैं, लेकिन ये बिल्कुल गलत है। पर ये फन की तरह एक वीडियो लीजिएगा या थोड़ी सी नॉलेज के टाइप पे ये वीडियो लीजिएगा, क्योंकि ये वीडियो जो है पुरानी ओल्ड वाइफ्स के अनुसार है कि जो पुरानी लेडीज कहती हैं, हमारी दादी नानियां कहती हैं कि ऐसे लक्षण होने से गर्भ में लड़का होता है या ऐसे संकेत होने से गर्भ में लड़का होता है, तो कितनी परसेंट सही होती है, आज इसी को हम इस वीडियो में सुनने वाले हैं, जानने वाले हैं। पहली बात, ये मिथ या फैक्ट है ये आपको बाद में पता चलेगा, बाद में वीडियो के एंड में मैं आपको बताने वाली हूँ। उससे पहले हम जान लेते हैं कि बहुत सारे मिथ्यों से हम रूबरू होना है कि क्या चीजें Pregnancy के दौरान मिथ्य होती है, क्या चीजें फैक्ट होती है। तो हमको मिथ्य पर भी ध्यान देना है और फैक्ट पर भी ध्यान देना है, क्योंकि यदि हमको मिथ्य पता नहीं रहेगा तो हम फैक्ट की बातें कैसे जान पाएंगे। इसीलिए अगर हम फैक्ट की ओर ही जानेंगे तो हमें ये कैसे पता लगेगा कि कौन सी बातें, कौन सी चीजें मिथ्य होती हैं। तो आज हम दोनों पॉइंटों पे डिस्कस करेंगे। पहला पॉइंट है कि हमने सुना है या आपने भी सुना है कि पेट के निचले हिस्से में दर्द होना बेबी बॉय का संकेत होता है। हालांकि Pregnancy के दौरान आपको पूरे बॉडी में हार्मोनल बदलाव होते हैं, पूरे बॉडी में कहीं भी आपको पेन हो सकती है, कभी भी हो सकती है, क्योंकि Pregnancy की अवस्था में आपके अंदर एक नन्ही सी जान पल रही होती है, उसकी देखभाल के लिए आपकी बॉडी हमेशा एक्टिव रहती है, हमेशा कोई ना कोई उनको कार्य करना ही पड़ता रहता है, तो कहीं भी पेन हो सकती है। अगर आपकी Pregnancy की लास्ट ट्राइमेस्टर चल रही है, एक जगह पे कम से कम आधे घंटे तक आप बैठ पा रहे हो, बैठ जा रहे हो और उसके वजह से आपके पैरों में स्वेलिंग आ जाती है, तो आपने ये भी सुने होइएगा कि स्वेलिंग आने से गर्भ में लड़का होने का संकेत होता है। ये हमारे ओल्ड वाइफ्स का कहना है। तो बहुत सारे ऐसे केस में सच भी हो जाते हैं।
और बहुत सारे केस में ऐसे सच नहीं होते हैं। हालांकि ये डॉक्टरों का मानना नहीं है, ना ही वैज्ञानिकों का मानना है, बस हमारे ये मन का भ्रम है। क्योंकि पैर में सूजन होना या पेट के निचले हिस्से में दर्द होना ये कहीं से साबित नहीं करता है कि आपके गर्भ में बेबी बॉय होने का संकेत देता है। तो ये बात मिथ्य है। इस मिथ्य से आपको रूबरू होना है, जानना है और इससे आपको दूर ही रहना है कि पैर में स्वेलिंग होने से गर्भ में लड़का होता है या पेट के निचले हिस्से में दर्द होने से पेट में लड़का होता है। अगली पॉइंट पर डिस्कस करें। हाँ फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं कि मैं अपने भी अनुभव एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करूंगी, क्योंकि मेरे पास दोनों है, बेबी बॉय और बेबी गर्ल। तो दोनों के समय का सिम्टम भी मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, तो वीडियो को स्किप बिल्कुल मत कीजिएगा। अगली बात करते हैं कि पैर में ऐंठन होना, जिसे क्रैम्प्स भी हम कह सकते हैं। बहुत सारे ऑलरेडी इस टॉपिक पे यूट्यूब पे वीडियो पड़ी हुई है कि पैर में ऐंठन होना, क्रैम्प्स होना बेबी बॉय का संकेत होता है। तो ये बिल्कुल सत्य नहीं है, ये भी मिथ्य है, ये भी फैक्ट नहीं है कि पैर में क्रैम्प्स होने से बेबी बॉय का संकेत होता है। क्योंकि आपकी बॉडी में, जैसे कि मैंने पहले ही बताया कि आपकी बॉडी में इतने सारे चेंजेस होते हैं कि हम अपने से खुद से अनुभव नहीं कर सकते हैं, ये नहीं हम जान सकते हैं कि ये चेंजेस किस प्रकार से हो रही है, कहाँ तक हो रही है और किसके वजह से हो रही है। तो हम ये कहना भी बिल्कुल गलत मानेंगे कि ये बेबी बॉय या बेबी गर्ल के संकेत हो सकते हैं। तो इसलिए ये पॉइंट में मिथ्य हो सकती है। अगले पॉइंट की बात करें कि चेहरे में ग्लोइंग होना, कि अगर हमारे गर्भ में कि हमें अगर कंसीव रहता है बेबी गर्ल या बेबी बॉय, तो हमारे चेहरे बहुत ज्यादा ग्लोइंग हो जाते हैं, बहुत ज्यादा ग्लो करने लग जाते हैं, निखरने लगते हैं। ऐसा बहुत ओल्ड वाइफ्स का मानना है। आज भी लोग थोड़ी बहुत इन सब बातों में विश्वास रखते हैं। हालांकि ये फन के तौर पे सही है, जिनके फेस बहुत ज्यादा ग्लोइंग होते रहते हैं उनको बेबी गर्ल हो जाती है, तो उन्हें ये मानने में विश्वास हो जाता है कि फेस अगर ग्लोइंग होता है तो उनको बेबी गर्ल हुई है, तो ये संकेत सही होता है। बट ऐसी मनस्थितियां बिल्कुल सही नहीं है। फेस ग्लोइंग हमारे खान पान के ऊपर भी डिपेंड कर सकता है कि हमारी खान पान कैसी है, हमारी बॉडी कितने डिमांड कर रही है, हमको दिन में कितना पानी पीना चाहिए, हमको कितनी न्यूट्रिशन की जरूरत है, हमको कितनी कैलोरी की जरूरत है। ऐसी चीजों पर ध्यान रखने से हमारे फेस हमेशा ही ग्लोइंग रह सकते हैं विदाउट Pregnancy भी। तो हम ये नहीं कह सकते हैं कि विदाउट Pregnancy भी हमें बेबी गर्ल ही कंसीव हुई है। तो ये फन की तरह है, आपको कैसा लगा कमेंट्स में जरूर बताइएगा। अगले पॉइंट की बात करें तो बहुत सारे ऐसे मिथ्य होते हैं कि पैर में भारीपन आना, जैसे कि पैर में क्रैम्प्स आना, ये भी मिथ्य है। जैसे कि पैर में स्वेलिंग आना, और ये भी होता है कि पैर में एक पैर में भारीपन आना, जैसे कि चलने में हमको ये एहसास होता है Pregnancy के समय कि एक पैर तो हल्के लगते हैं, जैसे कि हमको कदम बढ़ाने में दिक्कत होती है, दूसरे पैर हम जल्दी से उठा के नहीं रख पाते हैं। ऐसा भी बहुत प्रॉब्लम होती है, बहुत सारे प्रेग्नेंट महिलाओं के साथ ऐसी होती है। इसलिए मेरे साथ भी हुई है ऐसी चीजें कि मेरे लेफ्ट कि मेरे लेफ्ट पैर में बहुत ज्यादा भारीपन रहती थी। उस समय मैंने बेबी बॉय कंसीव किया था। इस पे क्या विश्वास कर लिया कि ऐसे होने से बेबी बॉय ही होता है? नहीं, वो मेरी Pregnancy के कॉम्प्लिकेशंस थे। तो ऐसे बहुत सारे मिथ्य होते हैं, फैक्ट्स भी होते हैं। आगे बात करते हैं फ्रेंड्स की ब्रेस्ट को लेकर बहुत ज्यादा मिथ्य रहती है Pregnancy के दौरान, चाहे आपकी पहली Pregnancy हो चाहे दूसरी Pregnancy हो। उस समय ब्रेस्ट में जो चेंजिंग आती है वो मिल्क प्रोड्यूस होने की वजह से आती है, क्योंकि मिल्क प्रोड्यूस जब समय पे नहीं होगा, अगर जब आपकी डिलीवरी होगी बेबी कैसे फीड करेगा, उसके वजह से बहुत सारे चेंजेस जो है आपके ब्रेस्ट में होते रहते हैं। तो ये हम मान लेते हैं कि हमारे बॉडी में चेंजेस इसलिए आ रहे हैं कि गर्भ में लड़का है या लड़की है। तो ये भी एक तरह से मिथ्य कह सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे लोगों में ऐसे होता है कि उनके स्तन में यानी उनके ब्रेस्ट में बहुत सारे बदलाव हुए हैं और उनको बेबी गर्ल भी हुई है। तो ऐसे हम नहीं कह सकते हैं कि बहुत सारे बदलाव होने से बेबी बॉय ही हो सकता है, क्योंकि प्रेग्नेंट तो हम दोनों समय पे होते हैं, चाहे हमारे अंदर बेबी गर्ल हो या बेबी बॉय हो। तो नेचुरली हमारे अंदर जो प्रक्रिया है वो तो होना पॉसिबल है ना, तो इसलिए ये चेंजेस होते रहते हैं। I hope आपको मिथ्य कौन सी बातें हैं, फैक्ट कौन सी बातें हैं, सारी बातें आपको समझ आई होगी। और वीडियो अच्छी लगी है तो प्यारा सा एक लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, क्योंकि इस चैनल की आपके सपोर्ट को बहुत ज्यादा जरूरत है। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए कमेंट्स में जरूर अपनी राय शेयर कीजिएगा। तब तक के लिए फिर से मिलती हूँ एक अगले वीडियो में इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Thank you, thanks for watching my video. Bye bye.